सुनिये जब आपने आदेश करी दिया तो दो लोईन दो मिनट और दो भाते जो आपके बीच में रखने जा रहा है इमानदारी से कलेजे पर हाथ रखियेगा और सुनिये जा यह धर्में सोलंगी क्या कह रहा है रात को 11 बजरा है साड़े 11 बजरा है और आपने आदेश किया है अखिलेश जादोजी के गीतों को सुनाने के लिए साइदा आप इस बात से परचित हैं सच बोलना मना है आज का दोर में सही बोलेंगे कब गोली मार दी जाएगी कोई नहीं जानता सच बोलेंगे कब मुकदमा लिख दिया जाएगा कोई नहीं जानता सच बोलेंगे कब जेल चले जाएगे कोई नहीं जानता इस परवेस में भी कोश्मीर सेखन्या कुमारी तक रोज कहीं हम लोग जाते हैं और गाते हैं मुझे लग राएं कि जो मुझे सुनने आता है अगर एक हजार की भीन रही होगी दो हजार के भीन रही होगी तो उस भीन का 70% हिस्टा इस मात के लिए बैटके इंटेजार करता है यह खिलेश जादो का इनकलाब धर्मेन सुलंकी से दो लाइन सुना जाएगा तो उसके पस्चात भी रहा सुनके तब घर चला जाएगा और यह हर जगा की बात है दो मिनट सुनिए मेरी बात हला की परवक्त कहानी नहीं लिखती तारीब कभी खून को पानी नहीं लिखती और मैं बोल रहा हूँ इसलिए चुनता हूँ दुनिया किसी घूंगे की कहानी नहीं लिखती सवाल करता हूँ दो से तीन मिनट में दो तीन गीते छोटी छोटी सुना के मेरी हाग के तरब लेके चलूगा सुनिए खिलेश यादो का गीत 10 मार्च सन 2022 को उत्तर प्रदेश में विधान सभा के चुनाओं का रिजल डाना था और आपकी नजर दुनिया की नजर उत्तर प्रदेश के विधान सभा के चुनाओं के रिजल पर थी 10 मार्च 2022 के पहले आप अपने गाउं में तै कर लिजिए सुबा चार बजे भोर में अगर दिसम्बर 2021 में दोड़ने वाले लड़कों के संख्या 50 रही होगी तो जन्वरी 2022 में 50 से बढ़के 100 हो गई होगी फरवरी आते आते 100 से बढ़के 200 हो गई होगी कारण क्या था जानते हैं नौजवानों के मन में विश्वास था कि 10 मारच को एक ऐसा आद्मी मुख मंतरी बनेगा जिसने कहा है तुम्हारे सरीरपर्ग और प्रदेश पूलिस की वर्भी देखर तुम्हारे सम्मान को बढ़ाने का काम करेंगे इस सवाल पर नोजबान दोड़ते थे नई बनी सरकार कुछ लोगों ने पूछा सोलंगी भाई आप लगा तारख लेश यादोजी के साथ चलते हो मीडिया के कुछ साथियों ने घेरा और का सोलंगी बताओ तो हमने का खून से सनी हुई आस्तीन जीत गई और कुछ जगह पर मसीन जीत गई कुछ जगह पर मसीन जीत गई आये उससे किसी को क्या लेना देना लेना देना तो आपको धर्में सोलंगी से प्रतक्ष रूप से और ततकाल में इसके बाद आप सब की सोचेंगे सुनेंगे पंद्रह दिन बीत गया पचीस मार्च आया यूटूब के साथियों दुनिया के खबर आप रखते हैं मैं लखनव गया था पचीस तारीक को अपने नेता आध्रण ये खिलेश यादोजी से मिलने खड़ा था मायूसी थी चारो तरफ आई गारी रुकी अंदर बुला लिया गया मैं खड़ा था अपने नेता के सामने नजरों से पानी गिर रहा था आखे नम थी रखा था मेरे कंदे पर हाथ हमारे नेता आध्रण ये खिलेश यादोजी ने और का सोलंकी राजनीत में सर समझेंगे लेकिन जिस दिन समझेंगे उस दिन पूर्ण बहुमत की सरकार होगी इस कार्मा को मत रुकने देना नमस्ते किया कहें बताओ उमने का कुछ नहीं साथ 15 दिन हो गया था मुलागात नहीं हुई थी मन बेचाहिन था असिरवाद लेली आप दाम घर जा रहा हूं पुरुवांचल एक्सप्रेस्वे पकड़ के घरे आओ तरली सुल्तानपुर का कट में पार किया था तब तक एक फोन आया सरकारी पाटी के एक आदमी का और इतनी गंदी बात कहा साथ इतना खराब भासा में हमसे बात किया उस बात को आपके सामने मैं नहीं कह सका इस अजी पहले स्यादों का गाना अब तो सरकार नहीं बनी आप क्या गवे रोजगार है तो सुल्दान बदलने वाला है रोजगार है तो साइकिर की रफ्तार बढ़ने वाली है उन्हें का भी अगावंगा ऐसा थोड़े गावंगा तोबहां और क्या गावंगे तुम्हारे करोगे को चीज तारी को बात हुई और 26 तारी को चुनाओ के बाद पहला गी थमने काया कागोलेली मार्शक यह यह चुनाओ के बाद पहला काना कागोली कागोली आस्ता के ओकर बधिया दिमाग में रहे जबले बाद जान यही आरे जबले बाद जान यही तिनाबा में पोसल उनको दीन रही है और अब थोड़ा थोड़ा समर्थन आपका मिलेगा तो दो तीन मिनेट में घरम करूंगा माहोल को सुनियेगा जबले बाद जान यही तिनाबा में पोसल उनका दीन रही है पाद यही तिन रही है वोजिन्दा बाद यही तिन रही है वोजिन्दा जो आयाकतव जैंग याई। झायाकतव जैंग ँायाकतव ज सर्दार जारी नीहे लिए झाल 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 झाल